गोशना पत्र को जिससे में जारी किया जा रहा हूं उसको इस तरीके से एक इवेंट में परिवर्तित कर देना और उसका भी जिसे कहा जाए एक संदेश जनता को पहुचाना ये मुझे लगता है ये खास है देखे शुबन जी मैं शुरुआत में आपने क्या कहा था कि विपक्ष ने सवाल उठाया कि बहुत जल्दबाजी में कर दिया गया है तो मैं आपको वही बता रहा था कि करीब 15 लाख लोगों से राय मश्विरा लिखत पढ़त में किया गया है उसमें कितने कारी कड़ता थे कितनी जनता थे इस पर सवाल उठाते रहें लेकिन कुल मिला के जो कहते हैं कि कम्यूकेशन करना और यहां पर बस्तर से भी जो बात आ रहे थे वो नकसल प्रभावी छेत रहे और नकसलियों के खिलाब सरकार ने पूरी तरीके से कि नकसलवाद को बिल्कुल खतम कर देना उसके ताबूत में आखरी कील ठोक देना है तो वो जानते हैं कि यह फोर्से से नहीं होने वाला है इसके लिए वहां के लोगों को मुकिधारा में लाना पड़ेगा अगर आप जो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेरमाइन थे राजनाज सिंग जी उनका भाशन ध्यान से सुने तो जो सबका साथ सबका विकास की बात होती थे मैं देश नहीं जुकने दूंगा इनके बोल बदलते गए गारंटी में और सही नियत बदलती गई सही नतीजों में मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी आने वाले पांच साल भी होंगे सेवा, सुशासन और गरीब कल्यान के ये है भाजपा का संकल्ब और मोदी की गारंटी आपने 2014 में गरीब के इस बेटे को देश की सेवा का आउसर दिया और इसलिए मैंने ठाना कि जब तक गरीब की हर चिंता दूर नहीं करूंगा मैं चैन से नहीं बैठूंगा अगले पांच वर्षों तक मुफ्त राशन, पानी, गैस कनेक्शन और पी-म सूर्य खर से जीरो बिजली बिल की विवस्था करेंगे आयुश्मान भारत से पांच लाख तक का मुफ्त इलाज बिल रहा है आगे मिलता रहेगा ये है भाजबा का संकल्ब और मोदी की गैरंटी मध्यमवर्ग परिवारों के पक्के घर का सपना पूरा करेंगे हर परिवार के लिए स्वास्थे सेवाओं का विस्तार हो नए शिक्षन संस्थान बने और इंफ्रस्ट्रक्चर में सुथार हो और परियावरन स्वच्छ हो ये है भाजबा का संकल्ब बोदी की गैरंटी मोदी सरकार में पारदर्शी परिक्षाओं से लाखों युवाओं को रोजगार मिला है और बेपर लीक पर भी बड़ा कानून बना है अब इस कानून को लागू करेंगे नैशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू होगी हर नागरिक को हाई क्वालिटी शिक्षा प्राप्थ होगी और खेल वीरों तैयार हो जाओ हम 2036 में उलिम्पिक्स की मेजबानी करेंगी ये है मोदी की गैरंटी शक्ती की बंदना करते हुए मोदी जी ने लखपती दीदी का विचार रखा और एक करोड बहने लखपती दीदी बन भी गई है आगे तीन करोड को बनाएंगे महिला स्वयम सहायता समूहों को सर्विस सेक्टर से जोड़ कर नए अवसर देंगे साथ ही सर्वाइकल कैंसर, प्रेस्ट कैंसर, आस्टियो परोसिस इत्यादी समस्याओं पर भी खास ध्यान दिया जाएगा महिलाओं के लिए सार्वजनिक स्थानों पर शोचाले बनाए जाएंगे नारी वंदन अधिनियम को लागू करेंगे ये है हाजपा का संकल मोदी की गैरंटी बीज से बाजार तक किसानों की आए बढ़ाने के प्रयास करेंगे हम श्री अन को सुपर फूड की तरह स्थापित करेंगे नैनो यूरिया और प्राकृतिक खेती से जमीन की सुरक्षा करेंगे हम क्रिशी गत शक्ती के रूप में क्रिशी इंफ्रस्ट्रक्चर का विशेश विकास करेंगे मच्वारों के जीवन छूते हर पहलू जैसे की नाओ का बीमा, फिश प्रोसेसिंग यूनिट, सैटलाइट द्वारा समय पर जानकारी इन सभी को मजबूत करेंगे मच्वली पालुकों को सीवीड और मोदी की खेती के लिए भी रुद्साहित करेंगे ये है भाजपा का संकल मोदी की गैरंटी हम गिग वरकर्ज, माइगरंट वरकर्ज, टैक्सी ड्राइवर्ज, ट्रक ड्राइवर, आटो ड्राइवर, कुली घरों में काम करने वाले श्रमेक सभी को इश्रम पर जोड़कर उन तक कल्यानकारी योजनाएं पहुँचाएंगे हाइवे पर ट्रक चालकों के लिए आधुनिक सुविधाएं बनबाएंगे ये है मोदी की गैरंटी भारत की प्राचीन योग की विरासत को एक एमबैसेडर बनकर मोदी जी ने दुनिया तक पहुँचाया है आगे योग का ओफिशल सर्टिफिकेशन भारत देगा ये मोदी की गैरंटी है विश्व भर में धिरुवलुवर कल्चरल सेंटर के माध्यम से भारत की संस्कृती को विश्व में ले जाएंगे भारत की क्लासिकल भाशाओं के अध्ययन की विवस्था उच्च शिक्षन संस्थाओं में करेंगे पिछले 10 साल साक्षी हैं हर वंचित वर्ग को वरियता देती है मोदी सरकार आगे 2025 को जन जातिये गौरव वर्ष के रूप में घोशित करेंगे और एक लव्वे स्कूल पी-म जन्मन वन उत्पादों में वैल्यू एडिशन एवं एको टूरिजम को बढ़ावा देंगे OBC, SC और ST समुदायों को जीवन के हर क्षेत्र में सम्मान देंगे सब जानते हैं, मोदी जी जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं आगे भारत को Global Manufacturing Hub बनाने की गैरंटी है मोदी जी की और इससे लाखों रोजगार के अवसर पैदा करने की हमारे शेहरों को और लिवेबल बनाने की गैरंटी है मोदी जी की Urban Housing, Transportation, Water Management, साफ हवा, कचरे के धेर से मुक्ती और स्वच पानी के लिए मिशन मोड पर काम करेगी मोदी सरकार विरासत से विकास के भी अंगिनत भव्य तिव्य उदाहरन हम देख चुके हैं पिछले दस साल में आगे हम विश्व भर में रामायन उत्सब बनाएं तथा अयोध्या जी का और विकास करेंगे ये है भाजवा का संकल मोदी की गैरंटी मैं अगर प्रस्टाचार पराज कड़ा प्रहार कर रहा हूँ तो ये आपके बहतर भविश्चे के लिए ही है प्रस्टाचारी गरीब के सपनों को तोड़ते हैं आपको लूटते हैं प्रस्टाचार के खिलाफ और सक्त कार्रिवाई होगी परफॉर्म, रिफॉर्म, ट्रांस्फॉर्म का हमारा मत्र शासन के हर क्षेत्र में लागू होगा लागू होगी भारतिय न्यायस सहिता भी वन नेशन, वन इलेक्शन और कॉमन इलेक्टोरल रोल की भी विवस्था आएगी समरिद्ध भारत बनाने के लिए विश्व कर्मा परिवारजन, MSME और छोटे ट्रेडर्स को स्किल सिखाने की, क्रेडिट देने की और उनके उत्पादन को बाजार से जोडने की गैरंटी है मोधी सरकार की याद है हम सबको, 2004 से 2014 तक भारत की अर्थविवस्था विश्व में 11 स्थान पर अटकी रही और 10 वर्षों में मोधी जी भारत को 11 से 5 स्थान पर लाए और आगे विश्व की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ती बनाने की गैरंटी है मोधी जी की प्रेलवे में नई पत्रियां जुडेंगी नई बंदे भारत, अम्रित भारत और नमो भारत ट्रेने आएंगी विश्व स्तरिय स्टेशन बनेंगे और आने वाले वर्षों में बेटिंग लिस्ट की समस्या एकदम समाप्थ हो जाएगी नए एरपोर्ट, हाइवे, मेट्रो, वाटर मेट्रो बंते रहेंगे और उत्तरी तक्षणी और पूर्विय भारत में बुलट ट्रेन कॉरिडोर की फीजिबिलिटी स्टडी भी आरंब होगी नौथीस्ट में भी विकास यात्रा जारी रहेगी तटिय, त्वीब, पहाड़ी हर क्षेत्र की विशेश जरूरतों के अनुसार मास्टर प्लैन बनाने की भी तैयारी है पीते दस साल में भारत ने डिजिटल टिकनोलिजी में विश्व में पहचान बनाई है अब हम स्पेस, AI, क्वांटम, सेमी कंड़क्टर, क्रीन हाइडरुजन ईवी जैसी टेकनोलिजी में भारत को अग्रणी बनते देखेंगे हम 5G नेटवर्क का विस्तार करेंगे और 6G टेकनोलिजी को विकसित करेंगे सस्टेनबल डिवलप्मेंट के बिना विकास अधूरा है इसलिए हम 2047 तक उर्जा के क्षेत्र में आत्म निर्भरता हासिल करेंगे और पेट्रूल आयात को कम करेंगे ये है भाजबा का संकल मोदी की गारंटी जिन्होंने इस घरीब का दर्थ महसूस किया है उसकी आवशक्ताओं को समझा है और उसकी आकांग्शाओं को उडान दी है और फिर भी मोदी जी कहते हैं कि ये तो बस ट्रेलर है आगे पूरे भारत से गरीबी हटाने की गारंटी है मोदी जी की हम विक्सद भारत बनाएंगे ये है मोदी की गारंटी शांती, सुरक्षा और विकास की गारंटी मोदी जी की तो उने जिताने की गारंटी हम सब की